Hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को differentiate between spermatogenesis and spermiogenesis पढ़ाने वाली हूँ, जो कि बायोलॉजी क्लास ट्वेल्थ में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन है differentiate between spermatogenesis and spermiogenesis, ये बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी आप लोगों का बोर्ड एग्जामिनेशन आने वाला है, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रही हूँ। तो आज के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। कभी भी आपसे डिफरेंस बिटवीन पूछा जाता है एग्जामिनेशन में कि आपने डिफरेंस बिटवीन लिखना है, तो आप कुछ इस तरीके से डिफरेंस बिटवीन लिखेंगे, the differences are as follows. ठीक है, ये चीज़ आपको लिखना है। उसके बाद फिर एक साइड में एक टॉपिक और अगले साइड में अगला टॉपिक होना है। ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि मिक्स एंड मैच करके लिख देते हैं, इधर लिख देंगे Spermatogenesis के बारे में, फिर लिख देंगे इधर SpermiogenesisBiologyClass के बारे में, जो कि रॉन्ग पैटर्न होता है। ठीक है, अब हम डिस्कस कर लेते हैं डिफरेंस बिटवीन के बारे में। तो Spermatogenesis का पहला पॉइंट आएगा कि in testis the immature male germ cell यानी कि स्पर्मेटोगोनिया प्रोड्यूसेस स्पर्म। ठीक है,
By spermatogenesis that begins at puberty.
ठीक है, तो पहला पॉइंट आपके समझ में आ गया। पहला पॉइंट है कि in testis the immature male germ cell यानी कि spermatogonia produces sperm by spermatogenesis that begins at puberty. ठीक है, अगले साइड में अगर हम देखें कि SpermiogenesisBiologyClass का पहला पॉइंट क्या होगा, तो SpermiogenesisBiologyClass का पहला पॉइंट आएगा कि the spermiogenesis are transform into spermatozoa यानी कि sperm by the process
Spermatogenesis.
Spermatogenesis. तो इस तरीके से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम। नेक्स्ट पॉइंट आएगा Spermatogenesis का कि एल एच हार्मोन यानी कि luteinizing hormone and follicle stimulating hormone F S H androgens is turn stimulate process of spermatogenesis. अभी अगर हम बात करें SpermiogenesisBiologyClass के बारे में तो एफ एस एच यानी कि फॉलिकल हार्मोन जो होते हैं, follicle stimulating hormone acts on the Sertoli cells and stimulate secretion of some factors which help in process of spermiogenesis. ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको आज का ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।